Adani ports Q दो रिजल्ट्स, शुद्ध मुनाफा चार परसेंट बढ़कर एक हजार सात सौ अड़तालीस रुपए करोड़ रहा, रेवेन्यू सत्ताईस परसेंट उछला। Adani ports को सितंबर तिमाही में एक हजार सात सौ सैंतालीस दशमलव आठ पाँच करोड़ रुपए का शुद्ध मुनाफा हुआ, जो पिछले वित्त वर्ष की इसी तिमाही के मुकाबले चार दशमलव एक नौ फीसदी अधिक है। कंपनी ने कहा कि उसे नई टैक्स रिजीम को चुनने पर पिछले मैट क्रेडिट को बट्टे खाते में डालना पड़ा, जिससे उसका मुनाफा कम हुआ। Adani ports and special economic zone ने गुरुवार 9 जुलाई को अपने मौजूदा वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही जुलाई से सितंबर के नतीजे जारी किए। कंपनी ने बताया कि सितंबर तिमाही में उसे एक हजार सात सौ सैंतालीस दशमलव आठ पाँच करोड़ रुपए का शुद्ध मुनाफा हुआ, जो पिछले वित्त वर्ष की इसी तिमाही के मुकाबले चार दशमलव एक नौ फीसदी अधिक है। कंपनी ने कहा कि उसे नई टैक्स रिजीम को चुनने पर 455 करोड़ रुपए पिछले मैट क्रेडिट को बट्टे खाते में डालना पड़ा, जिससे उसका मुनाफा कम हुआ। Adani ports का रेवेन्यू सितंबर तिमाही में सत्ताईस दशमलव पाँच पाँच फीसदी बढ़कर छह हजार छह सौ छियालीस दशमलव चार एक करोड़ रुपए पर पहुंच गया। ब्लूमबर्ग की ओर से चार एनालिस्ट्स के बीच कराए गए एक पोल के मुताबिक कंपनी का शुद्ध मुनाफा दो हजार उनहत्तर करोड़ रुपए और रेवेन्यू छह हजार चार सौ चौदह करोड़ रुपए रहने का अनुमान जताया गया था। सितंबर तिमाही के दौरान कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन कम होकर अट्ठावन फीसदी रहा, जो एक साल पहले इसी तिमाही में तिरसठ फीसदी था। कंपनी ने कहा कि उसका नेट प्रॉफिट मार्जिन पिछले साल के तैंतीस प्रतिशत से गिरकर सत्ताईस प्रतिशत पर आ गया। एफ वाई चौबीस की पहली छमाही में Adani ports का रेवेन्यू सालाना आधार पर 26 प्रतिशत बढ़कर बारह हजार आठ सौ चौरानवे करोड़ रुपए रहा। वहीं एबिटडा सालाना आधार पर उनचास प्रतिशत बढ़कर सात हजार चार सौ उनतीस करोड़ रुपए हो गया। कंपनी ने कहा कि उसका पोर्ट एबिटडा मार्जिन दो दशमलव दो शून्य परसेंट बढ़कर बहत्तर प्रतिशत हो गया। इससे पहले अक्टूबर में जारी एक बिजनेस अपडेट में Adani ports ने बताया था कि वित्त वर्ष 24 की पहली छमाही में उसने करीब दो सौ दो दशमलव छह मिलियन मीट्रिक टन कार्गो संभाला, जो पिछले साल की तुलना में चौदह प्रतिशत अधिक है। मौजूदा रन रेट पर यह सालाना 404 एम एम टी पहुंचता है, जो कंपनी की ओर से जताए गए 370-390 एम एम टी के अनुमान को पार कर जाता है। इस बीच दोपहर तीन बजे के करीब कंपनी के शेयर एनएसई पर एक दशमलव तीन पाँच परसेंट की तेजी के साथ आठ सौ सात दशमलव छह पाँच रुपये के भाव पर कारोबार कर रहे थे।